गाइस अपनी C++ की लास्ट वीडियो में हमने कॉपी constructor के बारे में बात की थी, तो अगर आपने अभी तक इस playlist को एक्सेस नहीं किया तो स्टार पे क्लिक करके इसको सेव कर लें और इस जो playlist है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो गाइज आज हमने बात करनी है dynamic initialization of objects using constructor. इस बात का क्या मतलब है? इस बात का मतलब ये है कि जिस वक्त हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है, मतलब हमारा प्रोग्राम चल रहा है, उसके दौरान हमने अपने जो ऑब्जेक्ट्स, हमारी जो ऑब्जेक्ट्स बनाई है हमने, उनके जो डाटा मेंबर्स हैं उनको हमने किस तरह से वैल्यूज़ को पास करना है। तो आज हम इस वीडियो वीडियो में वो देखेंगे। तो मैं ऐसा करता हूँ, मैं सबसे पहले ना एक क्लास बनाऊंगा। मैं अपनी क्लास का नाम रख दूंगा जून, ठीक है। कुछ भी आप रख सकते हैं जो भी आपको ठीक लगे। उसके बाद मैंने रखा इंटीजर ए, उसके बाद मैंने एक बनाया इंटीजर बी, ठीक है। अब उसके बाद मैं ना कुछ पब्लिक मेथड्स बनाने लगा हूँ। तो सबसे पहले ना मैं एक अपना एक constructor बनाता हूँ। मेरे constructor का नाम सेम होगा जो हमारी क्लास का नाम होगा, और मैं कहता हूँ कि ये दो वैल्यूज़ लेगा, एक लेगा इंटीजर ए वन और मैं कहता हूँ कि ये दूसरी वैल्यू लेगा इंटीजर ए टू। उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने ये किया कि जो ए है उसको वैल्यू पास कर दो ए वन और जो हमारा बी है उसको वैल्यू पास कर दो ए टू, ठीक है। तो इसके बाद ना मैं अब एक और अपना मेथड बनाने लगा हूँ जो कि इन वैल्यूज़ को आउटपुट में शो करेगा। मेरे मेथड का नाम है फन और ये लेता भी कुछ नहीं है, और तो इसलिए मैं यहाँ पे वॉइड लिख दूंगा। इसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं लिखूंगा कि सी आउट कर दो the value the the value of A is, और यहाँ पे मैं लिखूंगा इसके बाद ए, और फिर मैं इसको ऐसे कर दूंगा ई एन डी एल, ठीक है। तो हम ऐसा करते हैं, हम इस लाइन को जल्दी से कॉपी कर लेते हैं, इसको यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, यहाँ पे मैं लिख दूंगा बी, मतलब कि ये दो हमारी वैल्यूज़ को आउटपुट में शो कर देगा। अब हम चलते हैं अपने मेन के अंदर। मेन के अंदर जाके मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले अपनी एक क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना है। तो ऑब्जेक्ट हम किस तरह से बनाते हैं, नहीं बल्कि हमने डायनामिकली इनिशियलाइज करनी है। तो पहले हम ऐसा करते हैं, हम वैल्यूज़ को इनपुट करवा लेते हैं। तो उसके लिए हमें एक स्टोरेज बनानी पड़ेगी। तो मैं बनाता हूँ अपने डाटा मेंबर, एक मैंने बनाया वी और दूसरा मैंने बनाया बी, ठीक है। अब उसके बाद मैं क्या कहता हूँ, मैं कहता हूँ कि आउटपुट में इस यूज़र को शो करो, एंटर एंटर दी वैल्यूज़, यहाँ पे मैं लिखूँगा the values for V V and, और मैं लिखूँगा बी, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे कर दूंगा एंडल, ठीक है। इसके बाद मैं क्या करूँगा सी इन वी, और उसके बाद मैं क्या करूँगा बी। देखें अभी मैंने दो वैल्यूज़ को इनपुट करवा ली यूज़र से। तो अब हम बनाते हैं अपनी क्लास का एक ऑब्जेक्ट। सबसे पहले मैं बनाता हूँ अपनी क्लास का ऑब्जेक्ट, जो अपनी क्लास जून का एक ऑब्जेक्ट मैंने बनाया जिसका नाम है ओबीजे। और अब मैं क्या करने लगा हूँ, मैं ना अब इसको ओबीजे को, बल्कि ना पहले हम इसको ऐसा करते हैं, मैं इसको आपको यहाँ पे ही रन करके दिखाता हूँ, और फिर उसके बाद ना मैंने एक चीज़ के बारे में बताना तो वो यहाँ से ही मैं आपको बता देता हूँ। अच्छा ये वाला तो एक सिंपल सा एरर था ना, इसको हम इधर लगा देते हैं। तो ये देखें अब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है no matching function for call to इस बात का क्या मतलब हुआ? इस बात का मतलब ये हुआ कि वो कह रहा है कि आपने जो constructor बनाया है वो तो दो वैल्यूज़ ले रहा है, लेकिन इधर तो आप कोई वैल्यू पास ही नहीं कर रहे हो। तो अच्छा, अगर अब हम यहाँ पे देखें, मैं ऐसा करता हूँ कि मैं इसको दो वैल्यूज़ पास कर भी देता हूँ, 23 और 34। तो अगर मैं अभी इसको रन करके दिखाऊं तो देखें अभी ये चल गया। लेकिन हमें ये काम चाहिए नहीं है, हमें चाहिए है dynamically initialization, मतलब जिस वक्त हमारा प्रोग्राम चल रहा है हमने उस वक्त उसको वैल्यूज़ पास करनी है। तो उसके लिए तो मैं ये काम तो कर नहीं सकता। तो अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, अभी मुझे करना ये पड़ेगा कि इसको तो पहले सबसे पहले मुझे मिटाना पड़ेगा। तो यहाँ पे ना हमें एक एम्प्टी constructor बनाना पड़ेगा। तो एम्प्टी constructor हम इस तरह से बनाते हैं। इसके बारे में हमने अपनी लास्ट वीडियो में बात कर ली है, लेकिन मैंने फिर भी आपको थोड़ा सा इसका एक आइडिया बता दिया कि हमें एक एम्प्टी constructor बनाना पड़ता है जब इस तरह की सिचुएशन आ जाए। तो अब देखें, अब मैं क्या करने लगा हूँ, मैं ना अपनी जो ऑब्जेक्ट है ना उसको पास करने लगा हूँ। ये वाला जो हमारा constructor है ना, देखें यहाँ पे मैंने ऊपर क्या लिखा है, dynamically initialization of object using constructor, मतलब कि constructor को इस्तेमाल करके अब हम जो हमारी ऑब्जेक्ट है उसको इनिशियलाइज करने लगे हैं। वो हम इस तरह से करते हैं कि हम लिखेंगे अपनी जो ऑब्जेक्ट है उसका नाम, उसके बाद जो मेरा constructor है वो क्या है, उसका नाम है जे यू एन ई, और अब मैंने जो दो वैल्यूज यूज़र से ली हैं वो मैं इसको पास कर दूंगा। ठीक है, तो अभी जो हमारा ऑब्जेक्ट था उसको हमने क्या पास किया, उसको हमने सीधा constructor पास कर दिया। अब ये constructor क्या करेगा, ये जाके जो हमारी ऑब्जेक्ट के जो डेटा मेंबर है ए और बी, उनको वो वैल्यूज इनिशियलाइज कर देगा। अभी इस ऑब्जेक्ट के थ्रू हम इन वैल्यूज को चला के देख लेते हैं। O B J dot F U N fun, ठीक है, तो इसको मैं अब आपको एक दफ़ा रन करके दिखाता हूँ। तो ये देखें ये चल पड़ा। अभी मैं कहता हूँ 34 और 67, ये देखिए इसने दोनों वैल्यूज़ को हमें आउटपुट में शो कर दिया। इसी तरह से ये काम करता है। तो अगर अब हम बात करें कि हम कुछ और भी बनाना चाहते हैं कि, तो इसके लिए फिर हम इसको ऐसे कर देते हैं, कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे इसको मैं कर देता हूँ पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे मैं बी कर देता हूँ, और सॉरी बी नहीं करते हम इसको एक्स जेड कर देते हैं और इसको एक्स कर देते हैं। फिर उसके बाद मैं क्या करता हूँ, मैं ऊपर एक दो बना लेता हूँ, मैंने जेड बना लिया और फिर मैंने एक्स बना लिया। ठीक है, यहाँ पे भी हम चलें ऐसा करते हैं, इसको हम कर ही देते हैं जेड एक्स, हम्म, इसको जेड किया, जेड किया और इसको किया क्या किया, इसको एक्स किया। ठीक है, तो इसी तरह से फिर अब हमें नीचे से वही काम करना पड़ेगा कि मैं अपनी जो क्लास थी मैं उसकी एक और ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। मैंने बनाया ओ बी जे वन, एक और ऑब्जेक्ट बना लिया। अब मैं क्या करूँगा, मैं अब जो हमारी नई ऑब्जेक्ट है ओ बी जे वन, इसको मैं क्या करने लगा हूँ, इसको मैं करने लगा हूँ वैल्यूज पास। तो वो हम किस तरह से करते हैं, जब हमने dynamically initialization करवानी होती है तो हम इस तरह से करते हैं, अपनी जो constructor है उसका नाम लिखते हैं, उसके बाद हम उसको अपने दोनों जो वैल्यूज़ हैं वो पास कर देते हैं और फिर एंड पे सेमीकोलन लगा देते हैं। और उसके बाद हम ये करते हैं कि हम जो हमारी ऑब्जेक्ट है ओ बी जे वन, उसके थ्रू जिस फंक्शन ने आउटपुट वैल्यूज़ को शो करवाना है अब हम उसको रन कर देंगे। तो ये देखें अभी अगर मैं आपको इसको रन करके दिखाऊं तो देखें सबसे पहले मैंने वन टू लिखा, फिर उसके बाद मैंने थ्री लिखा और उसके बाद मैंने फोर लिखा। देखें इसने हमें सारी वैल्यूज़ को आउटपुट में शो करवा दी। ये काम क्या हुआ, ये काम हुआ डायनेमिकली इनिशियलाइज। अभी देखिए मेरा प्रोग्राम चल रहा था, मैंने इसको चल जब जब चल रहा था मैंने इसको उस दौरान वैल्यूज़ पास की हैं और देखें वही वैल्यू आउटपुट में शो हुई है। तो ये थी बात गाइज हमारी dynamically initialization के बारे में। होप सो गाइज आपको इस कंसेप्ट की अच्छे तरीके से समझ आ गई, लेकिन फिर भी अगर आपको इस चीज़ की समझ नहीं आई तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दें, तो मैं इसके ऊपर दोबारा एक और आसान करके वीडियो बना दूंगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।